दोस्तो यहाँ पर आप लोग लाइब देख सकते हैं, फर्स्ट किस्ट का पेसा यहाँ पर आना सुरू हो चुका है, यहाँ पर आप लोग डेट भी देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोग एमाउंट भी देख सकते हैं, यह दोस्तो फर्स्ट किस्ट का पेसा आ चुका है, यह पर आप लोग बैंक अकाउंट भी देख सकते हैं तो दोस्तो परधानमंत्री आबासुजना ग्रामीन के समंधित फिर से एक नए वीडियो में आप लोगों को स्वागत है तो दोस्तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा परधानमंत्री आबासुजना ग्रामीन 2023 के अंतरगत फर्स किस्त का पेसा आना सुरू हो चुका है अगर दोस्तों आप भी एक ने लभारती है आप भी परधानमंत्री आबासुजना के लिए एपलाई किये थे तो दोस्तो आपका भी परधान मंत्री आवास विजना का पहला किस्त आना शुरू हो चुका है, आज के डेट से दोस्तो शुरू हो चुका है, किन की लाभार्तियों को आज से पेसा दिया जाएगा, और किन की राजिक अंतरगत पेसा दिया जाएगा, इसका भी पूरा डीट कर लेते चलिए दोस्तो शुरु करते हैं तो दूस्तो यहाँ पर आप लोग live देख सकते हैं यहाँ पर लिस्ट निकल कर आ चुका है और इस लिस्ट में जितने भी लाबारती है सभी लाबारती का first installment का फेसा दिया जा रहा है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं first installment और यहाँ पर आप लोग amount देख सकते हैं 25,000 इन सभी लभार्तियों को आज के date में पेसाद दिया जाएगा यहाँ पर आप लोग पुरा details देख सकते हैं यहां पर आपको list में सभी लवार्तियों का नाम देखने को मिल जागा, यहां पर आप लोग पूरा details चेक करने के लिए, यहां पर आपको registration number को copy करना होगा, registration number को copy करने के बाद यहां पर आपको three line बल ऑप्शन पर click करना है, इसके बाद stake holder पर आपको click करना है, इसके बाद यहाँ पर IAY, PMA, YZ बिनिफेसरी इस option पर आपको किलिक करना है इसके बाद यहाँ पर आपको registration number को paste कर देना है और इसके बाद आप नीचे submitable option पर किलिक करना है जैसे दोस्तों आप submitable option पर किलिक करते हैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस beneficiary का पूरा details निकल कर आ चुका है यह दोस्तों 36 गड़का है यहाँ पर आप लोग पूरा details देख सकते हैं और दोस्तों यहाँ पर आप जैसे ही नीचे आईएगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जागा इसका house status देखने को मिल जागा इसका house section हो चुका है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं और दोस्तों जैसे आप नीचे आईएगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जागा इसका order seat यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 24 3 2023 मतलब दोस्तों 24 मार्च 2023 को इसका order sheet निकल चुका है तो दूस्तो आज के date में इस लाभार्तियों का payment मिल चुका है यहाँ पर आप लोग पूरा details देख सकते है FTO number को track करने के बाद आपको पूरा details देखने को मिल जाएगा तो दूस्तो यहाँ पर आप लोग देख सकते है FTO number इस FTO number को आपको copy कर लेना है यहाँ पर copy करने के बाद यहाँ पर आपको 3 line बला option पर click करना है इसके बाद दूस्तो यहाँ पर आपको आवाज shop बला option पर click करना है इसके बाद FTO tracking के उपर click करने के बाद यहाँ पर आपको FTO number को paste करना है और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस capture code को इस box पर आपको सही-सही fill up करना होगा तो दोस्तों यहाँ पर हम सही-सही fill up कर लेते हैं सही-सही fill up करने के बाद आपको नीचे submitable option पर click करना है submitable option पर click करते ही यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इसका FTO जारी हो चुका है और FTO रिचीब भी हो चुका है और दोस्तों इस FTO नमबर पर आप जैसे ही किलिक करते हैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं नीचे लिष्ट निकल कर आ चुका है और इस लिष्ट में आपको फर्स्ट किस्ट का पेसा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फर्स्ट इस्टोर्मेंट का पेसा और दोस्तों यहाँ पर आप लोग अमाउंट देख सकते हैं 25,000 और यहां पर आप लोग देख सकते हैं, यहां पर बहुत सरा beneficory का यहां पर नाम add हो चुका है और इन सभी लभारतियों को आज के date में पेसा दिया जाएगा जो कि दोस्तो कुछ कुछ लभारतियों को पेसा मिल चुका है आज के date में और दोस्तो जितने बचे लभारती है उन सभी लभारतियों को आज के डेट में पेसा दिया जाएगा तो दोस्तो आसा करता हूँ कि ये वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आया है तो दोस्तो वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तो अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहींगे ते चैनल को सब्सक्राइब कर लेते चलिए दोस्तो नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे तब तक के लिए बाई बाई बंदे मातराम जहिन जब